तो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ऐसे succulents आपके सामने लेके आई हूँ जो कि बिल्कुल भी सर्दी में अभी ख़राब नहीं होते हैं। तो आप घबराइए मत, आपके गार्डन से ये plant चले जाएंगे, ये succulents चले जाएंगे। अगर आपके पास ये succulents है तो आप लोग भी घबराइए मत। ये देखिए यहाँ पर succulents की वैरायटी ये है क्रेसुला गोलम, ये भी क्रेसुला की वैरायटी है, ये भी हमारे पास ख़राब नहीं होती है। बस सर्दियों में आपने ध्यान रखना है, पानी थोड़ा ही देना है, ज़्यादा नहीं देना। ये है एचेवेरिया की वैरायटी जो कि अभी काफ़ी छोटे छोटे बेबीज़ इसमें निकले हुए हैं, प्यारे प्यारे से लग रहे हैं, ये भी ख़राब नहीं होते हैं। और इसके साथ साथ बड़े सारे ऐसे succulents होते हैं जो हमारे पास सीजनल succulents होते हैं, जो सीज़न के हिसाब से चलते हैं, तो घबराना नहीं है। जैसे सीडम है, सीडम भी हमारे पास सीज़न के हिसाब से होता है। और ये है हवाथी की वैरायटी, एक वैरायटी हवाथी की ये है। हवाथा की जितनी भी वैरायटी है सारी परमानेंट वैरायटी मेरे पास है। परमानेंट plant और succulents plant, परमानेंट, इसमें succulents plant में भी परमानेंट plant और सीजनल plant होते हैं। तो ये है हवाथी की दूसरी वैरायटी, ये भी हमारे पास ख़राब नहीं होती है। तो ये देखिए यहाँ पर ये है घोस्ट plant अगला, ये भी हमारे गार्डन में हमेशा रहता है। हाँ ये ज़रूर है कि ये जब थोड़ा बड़ा हो जाता है तो लेगी लेगी हो जाता है, इसे काट के दूसरे पॉट में आप लगा सकते हो। तो इसे एचेवेरिया की ये वैरायटी है, ये भी हमारे पास ख़राब नहीं होता है, अपने गार्डन से जाता नहीं है, तो घबराना नहीं है। अगर कोई plant चले भी जाता है उसको आप दोबारा लेके आ सकते हो। पर हाँ ये ज़रूर है कि जो succulents plant होते हैं ना वो थोड़े से ना महंगे होते हैं और plant से। तो बहुत सारे लोग अगर उनके पास वो plant डेड हो जाता है ना succulent plant, तो वो निराश हो जाते हैं। पर ऐसा नहीं है, आप घबराना नहीं है, आप दोबारा से उस plant को ला ला सकते हो, क्योंकि ऐसा होता है कि कुछ plant हमारे सीजनल होते हैं इसमें भी। और ये है चाइनीज़ एलोवेरा, और ये तो आप लोगों को पता ही है अयोनियम। तो अयोनियम है ये plant, तो ये बहुत ज़्यादा ये अच्छा लगता है और हमारे गार्डन से नहीं जाते हैं। और ये है हवाथी की अलग वैरायटी, तीसरी वैरायटी हवाथी की जो मैंने आप लोगों को दिखाई है। इस तरह से यहाँ पर ये भी लगी हुई है, आप देख ही रहे होंगे आगे, ये भी हमारे गार्डन से नहीं जाता है, तो आप इसको भी लगा सकते हो। और बिगनर्स अगर लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है। और ये है ट्रेलिंग जेड, जेड की अलग वैरायटी जो कि बहुत ही प्यारी लगती है। देखिए यहाँ पर इसके पत्ते सूख गए हैं, तो ये मरा नहीं है plant, पानी की कमी से ये plant के पत्ते देखो कैसे सिकुड़ गए हैं। देखिए यहाँ पर सिकुड़ गए हैं, ये देखिए। तो मैंने इसमें पानी डाला हुआ है, तो अभी ये बिल्कुल मरा नहीं है, बिल्कुल ठीक है। ये पत्तों से बता देता है अपने कि भी मुझे पानी की कमी आ गई है। और इसके पानी में, इसके लीव्स में बहुत ज़्यादा जेल होता है, एक पानी जैसा लिक्विड होता है, उसको जेल कहते हैं, वो होता है इसमें।
तो ये भी हमारे गार्डन से नहीं जाता है, इसको भी आप आराम से लगा सकते हो। बिगनर्स, जितने भी बिगनर्स हैं वो succulents लगा सकते हैं, घबराना नहीं है। और succulents की जो मीडिया सॉइल होती है ना, soil midia होती है, वो आप नर्सरी से भी लेके आ सकते हो अगर आपको नहीं आ रही है बनानी। मतलब मैक्सिमम मैं तो घर पे ही बनाती हूँ और नॉर्मल गार्डन सॉइल और गार्डन कंपोस्ट ही डालती हूँ या लीव्स कंपोस्ट डालती हूँ और मैं इसके अलावा सैंड डालती हूँ थोड़ा बहुत और कुछ भी नहीं डालती हूँ इसमें। बोन मील आप डाल सकते हो थोड़ा सा। और ये है क्रेसुला, और क्रेसुला भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। अभी बिगनर्स जितने भी हैं इसको लगा सकते हैं क्रेसुला को भी इस तरह से। तो मैंने आपके साथ बहुत सारे plant शेयर किए हैं और आगे भी करती रहूँगी। और ये बिगनर्स के लिए है कि succulents plant बिगनर्स लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते हैं। बिगनर्स अगर लगा रहे हैं तो succulent से स्टार्ट कीजिए, इसमें ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस पानी का ध्यान रखना है कि आपको इसमें पानी नहीं जाना है, डालना है ज़्यादा। आप पंद्रह बीस दिन या हफ्ते या दो हफ्ते में एक बार पानी डाल सकते हो। हफ्ते में एक बार पानी डाल लो, चलो ज़्यादा ही गर्मी आपकी पड़ रही है तो हफ्ते में। आ, मेरे यहाँ तो जैसे ज़्यादा ठंड होती है तो आ, मैं ज़्यादा पानी नहीं डालती हूँ, मैं दस दिन में या दो हफ्ते में एक बार डालती हूँ। यह है क्रेसुला की कैंपर फायर, ये वैरायटी है, देखो आप देख रहे होंगे काफ़ी लेगी लेगी सा हो गया है। इसकी सारी लेग्स तोड़ के मैं अलग से इसको वीडियो बाद में बनाऊंगी। और ये है जेड plant, तो और ये पीछे हैं जेड plant के जो पीछे हैं ये हैं, ये भी एक हवाथी की वैरायटी है और इसमें बिल्कुल प्लेन वैरायटी है। इसको राखी plant भी कहते हैं शायद, इतना मुझे आइडिया नहीं है, पर मैं तो इसको हवाथी ही कहती हूँ। मैंने और फ्रेंड्स की वीडियो पे इसको राखी plant कहते हुए सुना हुआ है, बट ये राखी plant है या नहीं पता नहीं, पर ये हवाथी मैं इसको कहती हूँ। इसमें ये बिल्कुल प्लेन होता है ना, वैसे ये ग्रीन होता है, पर अभी मैंने इसको धूप में रखा है ना तो ये बिल्कुल जामनी हो गया है। तो इसी तरह से है कैंपर फायर, ये वाली कैंपर फायर जो वैरायटी है बिल्कुल रेड कलर की, बहुत ही प्यारी लग रही है। इस तरह से मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से। और बिगनर्स ये पूरा, ये भी क्रेसुला की वैरायटी है जिसको मैं आपको दिखा रही हूँ। और यह है अयोनियम का ग्रीन वाला plant जो मैंने अभी आपको जामनी दिखाया स्टार्टिंग में, ये ग्रीन वाला है, ये भी बिल्कुल आपके गार्डन से नहीं जाता है और ये भी succulents की एक वैरायटी है। और इसी तरह से मेरी वीडियो को इसी तरह से प्यार देते रहना। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।